Hello friends, welcome to my channel cooking with Samiya. आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक मूंग दाल की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आप भी मेरी तरह हर रोज़ यही सोचती हैं कि आज क्या बनाऊँ, तो ये मूंग दाल मंगोचिया की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही सिंपल और यूनिक रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यूनिक रेसिपी। moong dal ki mangochiyan बनाने के लिए सबसे पहले हम आधा कप मूंग दाल लेंगे। मूंग दाल को मैंने एक घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। मूंग दाल अच्छे से फूल चुकी है, इसको हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसका दरदरा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, दाल को मैंने थोड़ा दरदरा पीस लिया है। इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दाल को पीसते समय मैंने पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। पानी डालकर पीसने से दाल एकदम पतली हो जाएगी, इसलिए पानी बिल्कुल भी यूज़ ना करें। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच जीरा पाउडर और नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें और थोड़ा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे, इसे बाद में यूज़ करेंगे। इससे मूंग का बैटर भी थोड़ा फूल जाएगा। यहाँ मैंने एक मिक्सी जार ले लिया है, इसमें दो मीडियम साइज़ प्याज कट करके डालेंगे और दो मीडियम साइज़ टमाटर भी ऐड कर देंगे और प्याज और टमाटर का स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है, मूंग का बैटर भी अच्छे से सेट हो चुका है। चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। थोड़ा सा बैटर डालकर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा बैटर डालते जाएंगे। जैसे हम फुलके फ्राई करते हैं बस उसी तरह हमें mangochiyan भी फ्राई करनी है। छोटे चम्मच की मदद से अच्छे से उलट पलट कर चारों तरफ से फ्राई करेंगे। जैसे पकौड़े फ्राई करते हैं बस वैसे ही फ्राई करना है। मूंग दाल के पकौड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, कलर भी अच्छा आ चुका है। अब बस हम इसे निकाल लेंगे। चलिए अब mangochiyan की ग्रेवी बना लेते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तब इसमें आधा चम्मच जीरा डालकर चटकने देंगे। जीरा चटकने लगा है, इस स्टेज पर एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमें एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक करना है। तो प्याज अच्छे से कुक हो जाएगी और जलेगी भी नहीं। प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो चुका है और प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें तब तक पकाना है जब तक इसका कच्चापन निकल जाए। अब हमने जो प्याज टमाटर का पेस्ट बनाकर तैयार किया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही मिक्सी जार में थोड़ा पानी डालकर बचा हुआ पेस्ट भी ऐड कर देंगे।
हल्का सा मिक्स कर लेंगे। मसालों को हमें अच्छे से कुक करना है जब तक कि प्याज टमाटर का सारा पानी ड्राई हो जाए। अब हम इसमें पाउडर मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट तक भूनेंगे। एक से दो मिनट बाद ग्रेवी को ढककर कुक करेंगे जब तक कि मसाले अच्छे से भुन जाए। यहाँ ग्रेवी को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। चलिए चेक कर लेते हैं। ये देखिए ग्रेवी अच्छे से भून रही है, ऑयल भी सरफेस आउट होने लगा है। बस एक से दो मिनट तक और भूनेंगे। अब इसमें दो चम्मच दही ऐड करेंगे। ध्यान रखें कि जब भी ग्रेवी में दही यूज़ करें, दही को अच्छे से फेंट कर डालें, नहीं तो दही ग्रेवी में फट जाएगी। दही को हमें ग्रेवी में अच्छे से मिक्स करना है। दही हमने ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे और पानी डालकर ग्रेवी को भी मिक्स कर लेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डालें। अगर आपको ज़्यादा थिक ग्रेवी चाहिए तो एक गिलास पानी डालें या थोड़ी पतली ग्रेवी चाहिए तो डेढ़ गिलास पानी डालें। यहाँ मैं सेमी थिक ग्रेवी बना रही हूँ, इसलिए मैं एक छोटा गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। अब हम सारे मूंग दाल के पकौड़े ग्रेवी में ऐड कर देंगे। जब भी mangochiyan बनाएं पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालें, क्योंकि mangochiyan पानी सोखेगी तभी वो सॉफ्ट होगी, इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालें। अब बस ढक कर दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे, जिससे mangochiyan अच्छे से कुक हो जाएगी। ये देखिए mangochiyan कितनी अच्छे से फूल चुकी है, सारे मसालों का फ्लेवर भी mangochiyan में आ गया है। अब बस गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और आधा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। थोड़ा क्रश किया हुआ कसूरी मेथी, इससे मंगोचियों का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और थोड़ा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। सुपर टेस्टी और डिलीशियस moong dal ki mangochiyan बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और टेम्पटिंग लग रही है। जब भी कोई सब्ज़ी समझ ना आए तब ये moong dal ki mangochiyan ज़रूर बनाएं। इस रेसिपी को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है और घर में सभी को बहुत पसंद आएगी। इसे सर्व करें रोटी, पराठा, नान या दाल चावल के साथ। दाल चावल के साथ तो बहुत ही अमेजिंग कॉम्बिनेशन है mangochiyan का। तो ये मूंग दाल mangochiyan की रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही सिंपल और यूनिक रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस बनती है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।